खबर नरकटिया गंज से है जहां शनिवार की सुबह दो मंजिला इमारत पर कारी कर रहे एक मजदूर का हाई टेंचन तार की चपेट में आने से मौत होगी घटना नरकटिया गंज बेतिया मुख्य मारग SSB केम के समीब की है मौत मजदूर की पहचान बरजा बेरिया गाउ निवासी सुग्रीम राम के 32 वर्शी पूत्र हुकल राम उर्फ भुवाल राम के रूप में हुई है घटना के संबंद में बताया जाता है कि क्रशी बाजार रोड निवासी प्रहलात साह का SSB केम के समीब नव निर्मित मकान के दो मंजिला इमारत पर छट धुलाई का कारी होने वाला था जहां भुखल राम धूब नगर के पथल ना मक्ठे के दारव अपने अन्य मजदूर साथी के साथ वह कारी कर रहा था मजदूरों ने मकान मालिक से हाई टेंशन तार को हटाने को कहा लेकिन मकान मालिक दोरा इस बात पर धियान नहीं दिया गया और बगेर सेफटी के ही काम कराये जाने लगा काम करने के दोरान ही भुखल हाई टेंशन तार की चपेट में आ गया आनन फानन में साथ कारी कर रहे मजदूर साथी ने उसे अस्पिताल पहुचाया जहां चिकित्सकों ने जाच के बाद उसे मरत गोशित कर दिया सूचना पर पहुची शिकारपूर पुलीस ने मरत मजदूर के शव को अपने कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए बेतिया जी एमसी एच भेज दिया गया घटना के बाद से उसके परीजनों का रोरोकर बुरा हाल था बता दे मरतक की एक धाई साल की पुत्री है और उसकी पत्नी पेट से है एक दो दिन में उसके बच्चे की पेदाईश होने वाली है नरकटिया गंज से रंजन कुमार मिश्रा की रिपोर्ट बता है कि एलग्टिक स्वाफ लगा और उसके बता है कि एलग्टिक श्वाफ लगा बंडेहे बता है यह अ नाकट्छा लोग्गा बदा नाकटाइए भासी आई पांत लाइनीया बहस सट गई लोगोव बस इंगा क्रेंट मारे गया बड़ा शुत्री है खबरें तो देश से बहुत आती हैं लेकिन कुछ खबरें दिन भर की सुर्खियां बन जाती है दिन की हर सुर्खी का निकलेगा निचोड़ हर खबर को पेश करेंगे बिना तोड मरोड एन्टीवी टाइम जानता की बात जानता के साथ